ये सातवें मंथ यानी जनवरी 2020 का current affair, geography current affair है। इसको हम रिवाइज करेंगे आज। और इसका पहला जो टॉपिक है चागोस आइलैंड। चागोस आइलैंड यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन ओशन में है और ये मालदीव का पार्ट है। तो ये काफ़ी न्यूज़ में था, तो इसलिए पूछ सकता है कि चागोस आइलैंड जो है वो किस कंट्री का पार्ट है और ये कहाँ पे लोकेटेड है, किस ओशन में लोकेटेड है। तो चागोस आइलैंड के बारे में थोड़ा सा देख लें क्या है ये। तो चागोस आइलैंड एक जो इंडियन ओशन में, सेंट्रल इंडियन ओशन में पार्ट है। ये इनिशियली नाइनटीन सेंचुरी में देखें तो ये गवर्न किया जाता था मॉरिशस के द्वारा, मतलब उस समय ब्रिटिश की कॉलोनी थी मॉरिशस और इसको जो है इसी को गवर्न करती थी ये। लेकिन बाद में चल के जब इसको जो है कि डीकोलोनाइज हुआ, जब ब्रिटिशर्स यहाँ से गए तो ये जो चागोस आइलैंड है इसको इन्होंने नहीं छोड़ा, ठीक है। और 1971 में क्या हुआ कि इस आइलैंड को फोर्सफुली जो मॉरिशस के लोग यहाँ पे रहते थे चागोस आइलैंड पे, उनको यहाँ से निकालने को बोला, ताकि जो उसका सबसे बड़ा आइलैंड है डिएगो गार्सिया, इसको लीज पे दे सके जो है यूएस को स्ट्रेटजिक एयरबेस के लिए। तो यहाँ पे क्या क्या याद रखना जरूरी है कि ये आइलैंड कहाँ पे है, Chagos island central Indian ocean में है, ये किस कंट्री का पार्ट है, ये मॉरिशस का पार्ट है और किसकी कॉलोनी थी, ये यूके की कॉलोनी थी और लीज पे कौन लिया था इसको, यूएस। तो ये चार पॉइंट इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> तो बाद में क्या हुआ कि जो है 2019 में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने बोला यूनाइटेड किंगडम से कि क्योंकि यहाँ से उसका एडमिनिस्ट्रेशन ख़त्म हो गया है तो जल्दी से जो चागोस आइलैंड है वो जो है वापस कर दे मॉरिशस को। लेकिन मॉरिशस इस पे इसको वापस नहीं किया और बाद में इस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने इस केस को रेफर कर दिया यूएन जनरल असेंबली को। और यूएन यूएन जनरल असेंबली की जो भी स्टेटमेंट है वो नॉन बाइंडिंग है और इसलिए जो है कि यूके और भी इस आइलैंड को छोड़ नहीं रहा है डिएगो गार्सिया। तो डिएगो गार्सिया और चागोस आइलैंड दो बहुत ही, चागोस आइलैंड पे यूएस का मिलिट्री बेस है जो जिस यूके के द्वारा दिया हुआ है। तो ये पॉइंट याद करना बहुत ज़रूरी है प्रीलिम्स के लिए। नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो है power of Siberia. It is a very important topic. Power of Siberia क्या है? ये एक first cross border gas pipeline है रशिया और चाइना के बीच में। तो अगर पूछे इससे पहले भी कोई गैस पाइपलाइन था तो इसके पहले कोई गैस पाइपलाइन नहीं था। ये पहला first cross border gas pipeline है किसके बीच में? रशिया और चाइना के बीच में, जिसमें Russia will deliver one trillion cubic metre of natural gas to China, ठीक है। और ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये एक किस तरीके से कहाँ से जाता है देखें तो ये जो एक यंताज एंड अमूर रिवर है चाइना में, उससे होके ये गुजरता है। तो यंताज और अमूर रिवर से होके पास होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे पावर ऑफ साइबेरिया क्या है, किसके किसके बीच में है, तो ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। एक तो गैस पाइपलाइन है, दूसरे रशिया और चाइना के बीच में है, ठीक है।
यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ रसिया से निकलता है और चाइना में आता है पावर ऑफ साइबेरिया। नेक्स्ट आता है विक्टोरिया फॉल। विक्टोरिया फॉल हर कोई जानता है ये कहाँ पे है, अफ्रीका में है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो जाम्बिया है और जिम्बाब्वे है, इसका बाउंड्री बनाता है विक्टोरिया विक्टोरिया फॉल। और विक्टोरिया फॉल जो है वो एक रिवर है, जाम्बे, जाम्बेजी रिवर, उसकी वजह से यहाँ पे फॉल होता है। तो जाम्बेजी रिवर है यहाँ पे, और जाम्बिया और जिम्बाब्वे का ये बाउंड्री बनाता है, ये याद होना चाहिए क्योंकि ये न्यूज़ में था विक्टोरिया फॉल्स, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है Taj trapezium zone. Taj trapezium zone क्या है? ताजमहल का जो एरिया है, ठीक है, उसी के बेस पे, क्योंकि ये ट्रेपेजियम शेप में दिखता है तो उसी के बेस पे इसका नाम ट्रेपेजियम जोन हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि इसका जो ताज ट्रेपेजियम जोन है, यहाँ पे कोई भी इंडस्ट्रियल वर्क नहीं होगा, जिसकी वजह से इस एरिया को पूरा नुकसान पहुँचे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं। तो यहाँ पे देखते हैं क्या है। ताज ट्रेपेजियम जोन इस्टेब्लिश हुआ था 1996 में by the order of the Supreme Court, ठीक है। It is named since located around the Taj Mahal, क्योंकि ये ताजमहल के पास है इसलिए इसका नाम ताज ट्रेपेजियम है। तो ताज ट्रेपेजियम एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए ही ये ऑर्डर आया हुआ था, क्योंकि ये यहाँ पे 40 प्रोटेक्टेड माउंट जो है मॉन्यूमेंट्स है, जिसमें तीन जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। कौन कौन सा? ताजमहल, आगरा फोर्ट एंड फतेहपुर सीकरी। अगर पूछे कि ताज ट्रेपेजियम में कितने मॉन्यूमेंट्स आते हैं, तो 40 टोटल प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स आते हैं, जिसमें तीन जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी हैं, वो है ताजमहल, आगरा फोर्ट एंड फतेहपुर सीकरी। तो इसी जोन को पूरा प्रोटेक्ट करने के लिए ताज ट्रेपेजियम जोन पे कोई भी इंडस्ट्रियल वर्क को एज ए इसको इको सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर करके यहाँ पे हर इंडस्ट्रियल वर्क को प्रोहिबिट कर दिया था। तो ये फैक्ट जो है याद होना चाहिए कि यहाँ पे कौन कौन से मिलते हैं। नेक्स्ट आता है वाइट आइलैंड। वाइट आइलैंड भी न्यूज़ में था, और ये कहाँ पे लोकेटेड है वाइट आइलैंड क्या है ये बस प्रीलिम्स के लिए याद होना चाहिए। एक तो ये न्यूजीलैंड का मोस्ट एक्टिव वोल्केनो है, ठीक है, न्यूजीलैंड का ये मोस्ट एक्टिव वोल्केनो है, और 70 percent volcano lie under the sea and island from the tip of the volcano. मतलब इस वोल्केनो का 70 परसेंट जो है वो सी में है, वाली 30 परसेंट जो है वो सी के ऊपर है। तो वाइट आइलैंड कहाँ पे मिलता है? न्यूजीलैंड में, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है बालीमेला रिजर्वायर। और बालीमेला रिजर्वायर जो है वो उड़ीसा में है, मैकांगिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ the Orissa में है। तो ये रिजर्वायर की वजह से कुछ जो है रिहेबिलेट किया गया यहाँ के ट्राइब्स को। तो ये ट्राइब्स जो हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि पट्टा या कोई डॉक्यूमेंटेड लैंड राइट उनको प्रोवाइड किया जाए। तो बस याद होना चाहिए बालीमेला रिजर्वायर कहाँ पे है। बालीमेला रिजर्वायर जो है वो उड़ीसा में है और मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक आता है वेरी इंपॉर्टेंट अटल भूजल योजना। अटल भूजल योजना क्या है कि इसमें जैसे इंडिया में बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जो वाटर स्ट्रेस, जो भूजल वाटर है, ग्राउंड वाटर है, वो स्ट्रेस में चल रहा है, इसलिए अटल भूजल योजना को लॉन्च किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा और ये असिस्ट किया जा रहा है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वर्ल्ड बैंक ने इसको जो है अप्रूव किया, जिसमें 50-50 शेयर होगा, मतलब 50 जो शेयर वर्ल्ड बैंक देगा और 50 शेयर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। It improve ground water management, ये ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट को इम्प्रूव करेगी। और ये किस मिनिस्ट्री के अंदर में आता है? Ministry of Jal Shakti. Ministry of Jal Shakti के अंदर में आता है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। क्या क्या इसे पॉइंट याद रखना जरूरी है कि ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा अप्रूव्ड है, 50-50 शेयर है, ठीक है। और सेंट्रल बैंक जो है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर में आती है ये, ठीक है। और ये किस लिए है? इसका पर्पज है ग्राउंड वाटर को मैनेजमेंट करने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक आता है टाइफून फैनफोन। टाइफून फैनफोन ये फिलीपींस में आया था, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। टाइफून जैसे साइक्लोन आता है वैसे ही वहाँ पे टाइफून बोलते हैं। तो ये कहाँ पे आया था? ये typhoon Phanfone is also known as the Ursula in the local language in the Philippines. Ursula बोलते हैं फिलीपींस के लोकल लैंग्वेज में। और सेकंड टाइफून है, ठीक है, आफ्टर the कैमुरी। तो ये रिसेंटली हिट किया था फिलीपींस को, तो ये प्लेस याद होना चाहिए कि कहाँ पे आया था। नेक्स्ट टॉपिक आता है नाथुला पास। नाथुला पास न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ पे इंडियन आर्मी ने कुछ लोगों को रेस्क्यू किया था, तो ये कंस्ट्रक्ट उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन नाथुला पास कहाँ पे लोकेटेड है ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। Nathula pass is mountain pass. पहला है कि ये माउंटेन पास है, दूसरा in the Himalaya connecting Sikkim with the Chumbi valley of the Tibetan plateau in China, ठीक है। तो ये क्या करता है कि हिमालय को जो चुम्बी वैली है तिब्बतन प्लेटू उसको कनेक्ट करता है। ये पास जो है ये कई तरीके से इम्पोर्टेंट पहुंचाता है। एक तो ये टूरिज्म के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, दूसरे ये ट्रेड के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। चाइना के काफ़ी ट्रेड जो है इस पास से होते हैं, ठीक है। <coughs> तो नाथुला पास जो है याद रहे कहाँ पे लोकेटेड है, ये एक माउंटेन पास है जो कि सिक्किम जो है को कनेक्ट करता है किससे, तिब्बतन प्लेटू ऑफ चाइना से, चाइना के Chumbi valley of Tibetan plateau of the China, ठीक है। नेक्स्ट आता है स्नो एक्स। स्नो एक्स क्या है? स्नो एक्स एक नासा का मिशन है। क्या है इस मिशन का काम? जब भी जो है कि फॉल होता है, जब भी स्नो फॉल होता है तो इसमें स्नो में क्या होता है, वाटर होता है, तो कितना वाटर कंटेंट होता है और मेल्ट के होने के बाद कितना वाटर अवेलेबल होगा, इसी की स्टडी के लिए नासा ने एक मिशन लॉन्च किया जिसका नाम है स्नो एक्स, ठीक है।
इसमें क्या क्या याद रखना ज़रूरी है कि एक तो फाइव ईयर का प्रोग्राम है ये, ठीक है, और ये नासा के द्वारा एक नासा टेरेस्ट्रियल हाइड्रोलॉजी प्रोग्राम है, ये नासा के द्वारा लॉन्च किया गया हुआ है। Snow report remote sensing knowledge को जानने के लिए, मतलब जो भी स्नो हो रहा है उसमें वाटर कंटेंट को जानने के लिए ये लॉन्च किया गया है। तो इसमें स्नो एक्स स्टडी करेगा six broad snow climate category को। एक तो जो नॉर्थ अमेरिका में मिलता है, जो जो नॉर्थ अमेरिका में मिलता है क्लाइमेट, उसके बारे में स्टडी करेगा। टुंड्रा, टुंड्रा में एल्पाइन और आर्कटिक दोनों आते हैं। एल्पाइन मतलब जो माउंटेन रीजन पे होता है और आर्कटिक हम जानते हैं कि जो अर्थ के छोर पे होता है। नेक्स्ट है टैगा, जिसको बोरियल फॉरेस्ट भी बोलते हैं। फिर वार्म मतलब टेम्परेट फॉरेस्ट, फिर maritime, prairie and the ephemeral. तो इन सारों को इतना याद करने की जरूरत नहीं किसको किसको स्टडी करेगा, बस इसमें याद रहे कि ये नासा का स्नो एक्स नासा का मिशन है, फाइव ईयर प्रोग्राम है और स्नो को जानने के लिए ये लॉन्च किया गया हुआ है। नेक्स्ट आता है ड्रेक पैसेज। ड्रेक पैसेज कहाँ पे लोकेटेड है? ड्रेक पैसेज यहाँ देख सकते हैं हम, साउथ अमेरिका है और ये अंटार्कटिका वाला रीजन है। तो यहाँ पे जो पैसेज है, जो एरिया है जो दोनों को सेपरेट करता है, वो है ड्रेक पैसेज। तो ये पूछ सकता है ड्रेक पैसेज कहाँ पे है, बस इतना ही इसके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आता है India core cold wave zone. India का ये वाला एरिया अगर हम देखें, हिमालयन रीजन वाला देखें, तो यहाँ पे ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो कोर को इसको कोल्ड वेव जोन भी बोलते हैं। और यहाँ पे जो एवरेज टेम्परेचर हुआ हुआ करता था वार्मर, और इससे ज़्यादा एवरेज जो टेम्परेचर हुआ करता था कोल्ड में, उससे वार्मर टेम्परेचर यहाँ पे आईएमडी ने बोला कि इससे वार्मर टेम्परेचर यहाँ पे होगा। तो ये कुछ खास उतना प्रीलिम्स के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, आईएमडी यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पे आईएमडी कब इस्टेब्लिश हुआ था? ये जब ब्रिटिश को कॉलोनी थी इंडिया, उस समय ही इस्टेब्लिश हुआ था 1875 में। और ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर में आती है। कुछ लोग इसको गलत करते हैं, इन्वायरमेंट के अंदर में डालते हैं, लेकिन ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर में आती है आईएमडी। तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए दो पॉइंट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है मरीना ट्रेंच। मरीना ट्रेंच काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि recently Japan agency of marine earth science ने ये बताया कि जो मेरियाना ट्रेंच है, जो मेरियाना ट्रेंच सबसे गहरी ट्रेंच है, मतलब सबसे खाई में है, सबसे गहरी ट्रेंच है, यहाँ पे भी प्लास्टिक पॉल्यूशन देखने को मिला है। तो ये प्रीलिम्स के लिए यहाँ पे कुछ नहीं इम्पोर्टेंट उतना, बस मेरियाना ट्रेंच जो है सबसे गहरी ट्रेंच है, सबसे गहरी ट्रेंच है समुद्र में, गहरी जगह है। ये लोकेटेड है वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में। ये पता होना चाहिए कि इसका लोकेशन वेस्टर्न, यहाँ पे दे देगा ईस्टर्न पैसिफिक ओशन, तो याद रहे वेस्ट ईस्टर्न नहीं, ये वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में होगा, ठीक है।
और ये फॉर्म हुआ था कोलेजन ऑफ कन्वर्जिंग प्लेट, मतलब दो प्लेट जब आप आई और एक दूसरे में कन्वर्ज हो गई तो उसकी वजह से यहाँ पे एक गहरा ट्रेंच बन गया है जिसको बोलते हैं मेरियाना ट्रेंच, जो कि वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में है। नेक्स्ट आता है जो टॉपिक है annual eclipse of the sun on 26 December. 26 दिसंबर को जो है एक एनुअल इक्लिप्स दिखाता है। इक्लिप्स कब होता है ये हम पता है, जबकि जब मून जो है वो सन और अर्थ के बीच में आ, आ जाता है, ठीक है। तो ये तीन तरीके के होते हैं जो <coughs> अगर हम सोलर इक्लिप्स देखें, एक तो पार्शियल, मतलब जब पार्शियली कवर करता है मून और उसका जो सन का शैडो है, सन की लाइट है, वो अर्थ पे नहीं पहुंच पाती। दूसरा होता है टोटल, जब फुली तरीके से कवर कर ले और थोड़ी सी भी लाइट अर्थ पे नहीं पहुंच पाए सन का। और थर्ड होता है हाइब्रिड टाइप। हाइब्रिड टाइप में यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये था जो 7 मंथ का Geography current affair है, यानी जनवरी 2020 का। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा हमारा फरवरी 2020 का होगा।